मौच पर 5 लाख रुपे जीतने का मौका और इंडिया गौट टालेंट के सेट पर सेलेब्रिटी से मिलने का मौका भी हैश्टाग मौच बना हिट हो जाओ पर वीडियोस बनाओ और हिट हो जाओ नमस्कार मैं हूँ प्रशान शर्मा और आप देख रहे ही हैं One India भारती टीम से जब से हर्दिक पांडिया की चुटी हुई है तब से ही भारती टीम को उनकी रिप्लेस्मेंट की तलाश है उनको रिप्लेस करने के लिए टीम में कई खिलारियों को आजमा कर देख लिया लेकिन कोई समाधान नहीं निकल पाया है यहां तक कि भारत के युवा और IPL के स्टार आल राउंडर वेंकेटेश अईयर को भी आजमा कर देखा लेकिन वो भी कुछ जादा खास प्रभावित नहीं कर पाए हाना कि उन्होंने T20 में तो अपना नाम आने वाली कई सीरीज के लिए पक्का कर लिया है लेकिन वंडे में उनके चैन पर अब भी सवाल है लेकिन जब से अईयर भारते टीम में आये हैं तब से ही उनकी तुलना हारदिक पांडिया से की जा रही है अब इसी बात पर उन्होंने हारदिक पांडिया के लिए एक बड़ा बयान दिया है हारदिक पांडिया को लेकर अईयर ने कहा कि एक क्रिकेटर के रूप में हारदिक भाई ने भारत के लिए जो किया है उनके लिए मेरे मन में उनके लिए बहुत सम्मान है ये अविश्वसनिये हैं मैं हारदिक भाई का बहुत बड़ा प्रशंसक हूँ ये तुलनाए बहुत स कहा है कि मुझे बहुत फ्लेक्सिबल होने की जरूरत है हमें ये समझना होगा कि हम एक ऐसी टीम में प्रवेश कर रही है जहां गलाकाट प्रतिस बरदा है और वो भी हर भूमिका के लिए और हर खिलाडी के लिए है आपकी जगह लेने के लिए सिर्फ कुछ खिलाडी ही नही बलकि सैकडो की संख्या में लोग प्रतीक्षा कर रही है आपको बता दे कि बीती वेस्ट इंडीज और श्रुलंका T20 सीरीज में वेंकटेश अयर ने अच्छा आल राउंड प्रदर्शन करके दिखाया था जिसकी बजह से उन्हें आगामी वंडे सीरीज के लिए एक बार फिर से टीम का हिस्सा बनाया जा सकता है बागी की तमाम खबरों के लिए आप बने रही है वन इंडिया के साथ